Classical Conditioning में 5th question है जो challenging है आपको बताना है इंग्लिश में सबसे पहले है In the main process of classical conditioning, which of the following is correct? First option is characteristics of unconditioned stimulus is transferred to conditioned stimulus अच्छा अगर ये ना पता चले कि main process क्या है, कि 3 processes है ना वो समझ लीजिए एक जो before conditioning है, एक during conditioning है, एक after conditioning है यहां main को आप during conditioning लेके चले Second option है characteristics of conditioned stimulus is transferred to unconditioned stimulus Third option है characteristics of conditioned stimulus is transferred to neutral stimulus Characteristics of neutral stimulus is transferred to conditioned stimulus यह आपको difficult लगेगा लेकिन जब logical tricks से यह करवाऊंगा तो कितना easy हो जाएगा That is why इसे challenging question से बिलकुल easy question हमने कर देना है पंजाबी विच है classical conditioning दी मुख प्रिक्रिया विच हेट दित्ते विच्चो केडा सही है Number 1 है बिना condition उतेजना दिया विशेश्ता मानू condition उतेजना विच तबदील किता जान्दा है दूसरा है condition उतेजना दिया विशेश्ता मानू जा दिया विशेश्ता मानू बिना condition उतेजना विच तबदील किता जान्दा है Third है condition उतेजना दिया विच तबदील किता जान्दा है Fourth है निरपक उतेजना दिया विच तबदील किता जान्दा है उन्हें टर्म्स तो अनुकंफियूज कर रही है ने उन्हादी एक्सरसाइज है लेकिन जबाद करवावाँगा वेरी ईजी हो जाएगा हिंदी में है शास्त्रिये कंडीशनिंग की मुख प्रिकरिया में निमन में से कौन सा सही है फर्स्ट इस बिना कंडिशन उतेजना के लक्षन, कंडिशन उतेजना में स्थानांतरत हो जाते हैं, दूसरा है कंडिशन उतेजना के विशेष्टा बिना कंडिशन उतेजना में स्थानांतरत हो जाती है, थर्ड है कंडिशन उतेजना की विशेष्टा और तठस्त उतेजना में को तठास्त उतेजना में स्थानांतर किया जाता है fourth है तठास्त उतेजना के लक्षनों को condition उतेजना में स्थानांतर किया जाता है उतेजना को आप उधिपन भी समझ सकते हैं जां English में अगर आप learn करोगे तो easy रहेगा question जितने difficult लग रहे हैं logical track से उतने असान हो कोई doubt question के regarding है वो भी comment box में जुरूर लिखे learn to actualize Dr. Kira Singh. Thank you.